दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल सिविल साइट विजिट में। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और यूनिक सा है। आज मैं बताने वाला हूं आपको जो Hydraulic Pressure टेस्टिंग करते हैं हम पीवीसी पाइप की। देखो क्या होता है, कोई भी हम पाइप पाइपिंग प्लम्बिंग करते हैं, बाथरूम की हो गई, किचन की हो गई, टॉयलेट की हो गई, कहीं भी, तो उसमें लीकेज का डर हमेशा रहता है अगर हम उसको Hydraulic Pressure टेस्टिंग नहीं करेंगे। तो आज इसका मैं सब बताऊंगा कि क्या होती है टेस्टिंग, कैसे करते हैं हम लोग। तो होता क्या है, देखो जो सामने आप पाइप देख रहे हो, जो भी जॉइंट्स होते हैं, जब एक बार प्लम्बिंग हो जाती है फिर उसके ऊपर टाइल लग जाती है, तो अगर बाद में लीकेज हो, एक तो डैम्पनेस दिखेगी दूसरी दीवार में, दूसरा उसको टाइल खोल के ये सब करने में काफ़ी ज़्यादा झंझट हो जाता है। तो हमेशा जब भी आप अपने बाथरूम की प्लम्बिंग करवाओ या अपने किचन की, तो जो भी कॉन्ट्रैक्टर होगा उसको बोलना है प्रेशर टेस्ट ज़रूर कर, वाटर टाइटनेस टेस्ट ज़रूर कर कि हमें पता चले कोई जॉइंट लीक तो नहीं है। जो लीक होगा उसको हम अच्छे से सही कर सकते हैं। जैसे सामने देख रहे हो कितने जॉइंट आते हैं आपका, कहीं बेंड हो रहा है, कहीं टी लग रही है, कहीं एल्बो है, ये वो काफ़ी ज़्यादा जॉइंट होते हैं। तो उनको प्रॉपर से चेक किया जाता है किससे, ये टेस्टिंग करके, Hydraulic Pressure टेस्टिंग। मतलब इसमें टेस्ट में क्या किया जाता है मैं पूरा प्रोसीजर आपको समझाऊंगा, कैसे हम इस टेस्ट को करते हैं। तो यही वीडियो आज होने वाली है, तो कंप्लीट वीडियो देखना, इसमें से काफ़ी बेसिक नॉलेज आपके लिए निकलने वाला है, एक प्रैक्टिकल वीडियो आप लोगों के लिए। तो स्टार्ट करता हूँ। देखो सबसे पहले जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है वो ये सामने देख रहे हो, सिंपल सा इंस्ट्रूमेंट है, कुछ नहीं है, प्रेशर लगाना है, प्रेशर से ही चेक होगा कि लीकेज है या नहीं। तो ये ऐसा रहता है। इसमें क्या करते हैं हम लोग, इसमें हमारा पानी फिल करते हैं पूरा, ये एक नीचे टैंक सा बना होता है इसमें और ऊपर लगा होता है इसके मीटर में। आपको दिखाता हूँ कैसे इसका हम वर्क करते हैं पूरा। तो इसको हम क्या करते हैं, जॉइंट कर देते हैं, जो भी जॉइंट हो गया, जैसे आप सामने देख रहे हो येलो पाइप हो, किससे मैंने इस पाइप से जॉइंट कर दी है जिसमें हमें टेस्ट करना है। और वो जो पाइप होगी वो चारों तरफ से बंद होनी चाहिए, मतलब उसमें हमें पूरा प्रेशर देना है। तो इसमें हम पानी फिल कर देते हैं। ये जो मीटर देख रहे हैं इस पे हमें रीडिंग देखनी होती है, और जो हमें रीडिंग सेट की है इसमें वो आपको 10 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब प्रेशर आपको रखना है इसमें। ये देखो आपको सामने दिख रहा होगा कितना है, 10 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, सॉरी। तो ये प्रेशर इसमें मेंटेन करके रखना है कितने, 24 आवर के लिए। देखो इसको हम पानी डाल के इसमें को पुश करते हैं नीचे, ये जो सामने हैंडल सा लगा है इसको दबाएंगे और पूरी पाइप फिल हो जाएगी। 10 से 15 मिनट लगेंगे, जितनी लंबी पाइप होगी उतना ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन छोटा जॉइंट होगा तो उसमें इसको हम पूरा फिल कर देते हैं और ये प्रेशर पहुंचा देते हैं कितने पे, 10 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर पे। जैसे ये प्रेशर पहुंच जाता है फिर इसको इसको हम रहने देते हैं और 24 आवर के बाद देखते हैं। कोई भी जॉइंट को, सब जॉइंट को आपको टच करके देखना है, किसी में भी लीकेज नहीं होनी चाहिए और कोई मतलब ये नहीं है वॉल खुला रह जाए, तो सब मतलब जॉइंट पूरे ड्राई होने चाहिए। अगर 24 आवर के बाद वो ड्राई रहते हैं तो वो टेस्ट पास हो गया। फिर उसके बाद आप टाइलिंग या जो भी प्रोसेस रहता है वो कर सकते हो, वो सेफ़ है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर उसमें कोई लीकेज है तो हम पहले ही उसको टाइलिंग से पहले उसको सही कर सकते हैं और 24 आवर के बाद हम उसको खोल के दोबारा उसमें जो भी सोल्यूशन रहता है वो लगा के जहाँ पूरा जॉइंट खोल के फिर से उसको सेट कर सकते हैं। तो एक छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए कि ये टेस्ट क्यों किया जाता है और क्यों ज़रूरी है। जब भी आप घर बनवाओ तो ये टेस्ट ज़रूर करवाओ, नहीं तो आपकी दीवारों पे डैम्पनेस जो सीलन रहती है वो दिखेगी, नहीं तो थोड़े टाइम बाद आपको टाइल खुलवा के फिर पूरा सेट करना पड़ सकता है। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा कि क्या ये टेस्ट है, क्या किया जाता है। बेसिक टेस्ट था, बेसिक सा इंस्ट्रूमेंट था इसका, और आपको लगा कि कितना प्रेशर कितना रखना है, टेन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर इसका प्रेशर हमें रखना होता है ट्वेंटी फोर आवर के लिए। ये था दोस्तों आज छोटा सा वीडियो, आई होप आपको समझ आया होगा। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहता है आप कमेंट करो, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगा। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, काफ़ी आपके लिए नॉलेजेबल वीडियो इसमें आएंगी, प्रैक्टिकल नॉलेज वाली। Thank you guys.